Hello friends, welcome to our YouTube channel computer study centre. हम पढ़ रहे हैं MS Word का view tab, जिसमें हमने पिछले क्लास में कुछ व्यू टूल्स के बारे में हमने समझा था। व्यू टूल्स हमारे पास पांच तरीके के होते हैं, ये हमने ऑलरेडी समझ चुके हैं। यहाँ पे हमने reading mode, print layout mode, web layout mode, outline and draft, ये पांचों तरीकों को हमने एक्सप्लेन कर लिया है। इनमें क्या अंतर है, क्या डिफरेंस है और इसका हम कब क्यों यूज करते हैं, इसके बारे में हमने प्रीवियस वीडियो में बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है। अगर आप हमारे प्रीवियस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप उसे एक बार ज़रूर विजिट कर लें, इसमें हमने सबको अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। और साथ में ही हम पिछले वीडियो में हमने इस पार्ट को भी कंप्लीट किया था कि पेज को हम पेज को हम vertically and side by side कैसे दिखाते हैं और अपने पेज पे कुछ कंपोनेंट को कब ऐड कर सकते हैं, कब ऐड नहीं कर सकते। ये जो हमने अभी रेड मार्क किया है ये हमारा प्रीवियस वीडियो में कंप्लीट हो चुका है। अगर आप इन सब के बारे में और जानना चाहते हैं बेहतर तो हमारे प्रीवियस वीडियो को जरूर विजिट कर लें। आज का जो बाकी का टॉपिक्स जैसे कि यहाँ पे है इम्प्रेसिव रीडर्स, तो इसको हम आज के इस वीडियो लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे अभी हम समझते हैं इम्प्रेसिव रीडर। ये हमने एक रिव्यू टैब में भी रीडर आपको समझाया हुआ था, तो ठीक वैसा ही रीडर कुछ है, लेकिन यहाँ पे कुछ और भी इसमें फीचर्स है, तो इसको भी आज हम समझेंगे। सबसे पहले हम कुछ कंटेंट लिख लेते हैं। तो हमने यहाँ रैंडम फंक्शन के थ्रू हमने रैंडम डेटा इंसर्ट कर लिया। यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं बहुत सारा डेटा इंसर्ट हो चुका है। और पेज को हम थोड़ा सा और जूम कर लेते हैं, 130 हमारा जूमिंग रेंज हो चुका है। अब हम इसको इम्प्रेसिव रीडर में लाते हैं, यानी कि अब हमने इसको अच्छे तरीके से रीडिंग मोड में करना है। तो जैसे हमने किया तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं ये कॉलम के रूप में आ चुका है। हम इसको बड़े ही आसानी से पढ़ सकते हैं कॉलम वाइज और कॉलम। इस कॉलम के विड्थ को अगर आपको घटाना बढ़ाना है तो यहाँ पे ऑप्शन है कॉलम विड्थ, ओके। तो यहाँ पे आपके पास बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि आपको मिल जाता है वेरी नैरो, बहुत ही छोटा, नैरो थोड़ा सा अच्छा, मॉडरेट। इसमें क्या होता है कि बड़े ही आसानी से हमने पढ़ने के लिए कंफर्टेबल हो जाता है। और ये है विड्थ, जो स्क्रीन की पूरी चौड़ाई है, ये पूरे चौड़ाई में हमारे कॉलम को रख देगा। तो हम एक एक करके सबको करते हैं, आपको डिफरेंस बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अभी हम वेरी नैरो करते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे और छोटा हो चुका है, बाय डिफॉल्ट नैरो था। और इसके बाद और हम करते हैं मॉडरेट करते हैं तो यहाँ पे एक ठीक ठाक सा मिल जाता है, ना ज़्यादा पतला है और ना ज़्यादा फैला हुआ है, ओके। इसके बाद आता है विड्थ। तो विड्थ जैसे ही हम करेंगे तो ये हमारे पूरे फुल स्क्रीन में हो जाता है। फुल स्क्रीन मतलब कि पूरे विड्थ में ये फिल हो चुके हैं। इसके बाद अगर हम रीडिंग मोड में है, अब इसको पढ़ रहे हैं, पढ़ने के वक्त क्या होता है कि ज़्यादा लाइट हमारे आंखों पे पड़ता है तो हमारे आंखों को नुकसान पहुंचाता है। तो हम कब किस टाइम पे पढ़ रहे हैं उसके हिसाब से यहाँ पे मोड भी दिया हुआ है। नन है, नन का मतलब कि व्हाइट बैकग्राउंड रहेगा। स्पाई में क्या होता है कि थोड़ा सा आ, क्रीम कलर का हम कह सकते हैं, ना ज़्यादा ये पीला होता है ना ज़्यादा ये वाइट होता है, ये येलो और वाइट का मिक्स करके ये कलर बनाया जाता है जो हमारे आंखों के लिए परफेक्ट होता है।
अगर हम नाइट में रीडिंग कर रहे हैं तो यहाँ पे इन्वर्स आप कर सकते हैं, जो कि ब्लैक कर देगा, यानी कि अभी हमारा बैकग्राउंड वाइट है और फोरग्राउंड क्या है, ब्लैक है, यानी कि टेक्स्ट ब्लैक है और बैकग्राउंड व्हाइट है। इसको ये इन्वर्स कर देगा। इन्वर्स करने का मतलब क्या है कि जो हमारा बैकग्राउंड है उसको कर देगा ब्लैक और जो हमारा टेक्स्ट है उसको कर देगा व्हाइट। तो आइए हम इनको करके देखते हैं। तो अभी तो नन है, इसको स्पाई करते हैं। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा क्रीम कलर का बैकग्राउंड हो चुका है और ये रीडिंग मोड से हमारे आंखों को ठंडक देता है, बहुत ज़्यादा जलन नहीं करता है, चुभता नहीं है। कभी-कभी ज़्यादा लाइट आता है तो हमारे आंखों में दर्द सा होने लगता है, तो उसको यहाँ पे ये ठीक किया गया। इन्वर्स करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आप नाइट मोड में अगर स्टडी कर रहे हैं, कुछ आर्टिकल कुछ भी आप पढ़ने का काम कर रहे हैं या फिर कोई भी काम कर रहे हो, तो आप इसको अच्छे से कर सकते हैं। ओके, ये आपका जो लुक है, जो मोड है, ये नाइट मोड की तरह ये वर्क कर रहा है, डार्क मोड भी हम इसको कह सकते हैं। तो ये हमारे पास कुछ कलर है पेज को कलर करने के लिए। आई होप कि ये क्लियर हो पा रहा होगा। तो ये हमारा बहुत ही अच्छा एक रीडिंग मोड देता है। उसके बाद जो अगला ऑप्शन है, नेक्स्ट ऑप्शन जो है, ये है लाइन फोकस। ये एक एक लाइन को फोकस करता है, जो हमारा करंट कर्सर होगा। जैसे कि हमने यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है इसमें हमने कर्सर रख दिया है, अभी हमने लाइन फोकस करते हैं, लाइन फोकस। तो यहाँ पे अभी आप देखेंगे कि एक लाइन को ये फोकस कर रहा है और एक एक लाइन को यहाँ पे हमने पढ़ने में मदद करेगा। जैसे जैसे हम देखते जाएंगे ये एक एक लाइन को ये हमें पढ़ पढ़ पढ़ने के लिए वो फोकस कर रहा है। ठीक है, ना ज़्यादा लाइन स्टेटमेंट दिखेगा, ना हमारा ध्यान इधर उधर भटकेगा, सिर्फ एक लाइन पे होगा और हम एक लाइन को बड़े ही आसानी से पढ़ सकते हैं। ये सारे फीचर्स आपको अच्छा लग रहा हो, जो टेक्निक मैं बता रहा हूँ ये सब आपको अच्छा लग रहा है, तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। आप लोग वीडियो देख लेते हैं और लाइक करना भूल जाते हैं, लाइक करना ना भूलें, इससे हमारा मोटिवेशन मिलता है। और ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगला जो ऑप्शन है इसको और हम देखते हैं, यहाँ पे है थ्री लाइंस, यहाँ पे थ्री लाइंस फोर लाइन को यहाँ पे दिखाएगा, यहाँ पे फाइव लाइंस है, यहाँ पे ये पूरे फाइव लाइंस को या इवन हम कह सकते हैं एक लगभग एक पैराग्राफ के अप्रॉक्स दिखाता है। तो आपको कितने लाइन पे फोकस करना है वो आप यहाँ से दिखा सकते हैं, नन कर देंगे तो ये मूव हो जाएगा। इसके बाद जो अगला ऑप्शन है वो है, यहाँ पे आप देखेंगे अगला जो ऑप्शन है ये है टेक्स्ट स्पेसिंग, यानी कि पढ़ने में कभी-कभी क्या होता है ना कि ये बहुत एक जगह इनके बीच में गैपिंग थोड़ा सा रखना चाहते हैं, दूर से अगर हम पढ़ रहे हैं तो इनको गैपिंग करना थोड़ा सा अच्छा हो जाता है। तो हम गैपिंग करने के लिए यहाँ पे आप कर सकते हो, तो यहाँ पे गैपिंग कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि गैपिंग करने की ज़रूरत है तो आप ऐसे भी कर सकते हो। तो हर एक लेटर हर एक कैरेक्टर में क्या हो सकता है, थोड़ा सा स्पेसिंग आ चुका है, जिससे ये कुछ इस तरह से आपको दिख रहा है। अगर आपको नहीं है, पसंद नहीं आ रहा है, तो आप फिर से उसी पर टैप करेंगे, उसी पर क्लिक करेंगे तो फिर आपका ये पहले जैसा हो जाएगा। उसके बाद जो अगला ऑप्शन है वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये है स्टेबलाइज। इसमें क्या होता है कि जब हम प्रोनाउंसिएट करते हैं तो उनके बीच में डॉट्स कर देता है। जैसे कि अगर हम बात करें वीडियो, ठीक है, यहाँ पे एक एक सेंटेंस को अभी मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ, अभी आप यहाँ पे देखेंगे मैं काफ़ी जूम कर दिया हूँ। यहाँ पे आपको डॉट्स दिखाने के लिए मैं बताया, जैसे कि यहाँ पे वीडियो, ठीक है, इसको पढ़ने के लिए प्रोनाउंसिएट करने के लिए यहाँ पे कर दिया प्रोवाइड्स, ठीक है। यहाँ पे प्रोनाउंसिएट कितना आसान हो गया। अब जैसे कि यहाँ पे ये हमें दिख रहा है, इसको मैं मिनिमाइज कर देता हूँ। ये एक वर्ड है डॉक्यूमेंट्स, इसको क्या कर दिया, डॉक्यूमेंट। यहाँ पे प्रोनाउंसिएट करने के लिए ये हमने बीच में डॉट्स लगा दे रहा है, जिसको हमने प्रोनाउंसिएट करना आसान हो रहा है। अगर कोई नहीं आ रहा है प्रोनाउंसिएट करने तो उसको हम बड़े ही आसानी से छोटे छोटे पार्ट्स में इन्होंने डिवाइड कर दिया, प्रोनाउंसिएट हम कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, यहाँ पे आप समझ सकते हैं यहाँ पे एग्जाम्पल को कैसे लिखा हुआ, यहाँ पे है गैलरीज, ठीक है, यहाँ पे आप अब समझ चुके होंगे आई होप। अगर कंफ्यूजन आ रहा, नहीं समझ में आ रहा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके फिर से पूछ सकते हैं, या फिर इस वीडियो को एक बार रिप्ले करके पुनः देख सकते हैं। यहाँ पे ये समझ में आ चुका होगा कि इसका कब, कब हम यूज करेंगे, जब हमने प्रोनाउंसिएट करने में प्रॉब्लम आ रहा है तो इसको हम करेंगे तो हमारा जो वर्ड है इस ऑप्शन का यूज करेंगे तो हमारा जो वर्ड्स है उसमें थोड़ा सा सेपरेशन आ जाएगा, जो कि हमें ये बताएगा कि पहले क्या पढ़ना है, फिर क्या पढ़ना है, कैसे कैसे प्रोनाउंसिएट करना है। ओके, अगर फिर भी प्रोनाउंसिएट नहीं हो रहा है तो इन्होंने एक और फीचर्स आपको दिया हुआ है, रीड अलाउड। यहाँ पे हमने ये रिव्यू टैब में भी देखा था, यहाँ भी हम इसको देख रहे हैं। ये हमें क्या करेगा कि डॉक्यूमेंट को खुद रीड करके हमें बताएगा, और इसके बारे में हमने ऑलरेडी पढ़ लिया हुआ है, इसलिए मैं यहाँ पे एक बार फिर डेमो दिखा रहा हूँ।
Themes and styles also help keep your document coordinated. When you click Design and choose a new theme, the
okay, ये हमारा रीडिंग करने लगा, जहाँ भी कर्सर पॉइंट है वहीं से ये रीडिंग स्टार्ट कर दिया। तो इसके बारे में हमने बेहतर समझ लिया है पिछले क्लास में रिव्यू टैब में ही, तो उसको अगर देखना है तो आप उसको देख सकते हैं, इसके सेटिंग्स क्या-क्या है, इसमें हम क्या-क्या चेंजेस कर सकते हैं, इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, ये सब हमारे प्रीवियस वीडियो में उसको एक बार जरूर देख लें, जो कि रिव्यू टैब में हमने इसको समझाया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे अब इस मोड को क्लोज करना है, तो अगला ऑप्शन है हमारा क्लोज इंप्रेसिव रीडर्स, इसको हम क्लोज करेंगे तो ये मोड हमारा क्लियर हो चुका है। फिर से हम अपने view tools print layout view में आ चुके हैं। ओके, तो यहाँ पे हमने आज सीखा है इस वीडियो लेक्चर में इंप्रेसिव रीडर के बारे में, इंप्रेसिव रीडर को हम कैसे यूज कर सकते हैं, कब यूज कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत ही यूजफुल हुआ होगा, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छा सा टेक्निक बताया गया है कि हम अपने डॉक्यूमेंट को कब कैसे किस मोड में रीड करेंगे और एक बेहतर रीड कर सकते हैं, या फिर हम जो भी काम कर रहे हैं तो हम फर्दर काम भी कर सकते हैं मोड चेंज करके। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, और ये वीडियो कैसा लगा आपको ये कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें बताएं। Thanks for watching this video.